Daraz से ऑनलाइन शॉपिंग के लिए Play Store से daraz app mobile में इंस्टॉल कर लेंगे। ओपन करते हैं, स्किप करेंगे। Daraz application open हो गई है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा daraz पे अकाउंट कैसे बनाएंगे। Daraz से ऑर्डर करने के लिए अकाउंट का होना ज़रूरी है। अकाउंट के ऑप्शन पे जाएंगे, नेक्स्ट sign up, यहाँ मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। कंटिन्यू करने के लिए दो मज़ीद ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, फेसबुक और गूगल का। यहाँ पर आप अपना एक्टिव मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, जिस नंबर पे वेरिफिकेशन कोड सेंड होगा। अब नेक्स्ट आप वेरिफिकेशन कोड टाइप करेंगे, वो कोड जो आपके मोबाइल नंबर पे आपको रिसीव हुआ है वो कोड आप यहाँ पे टाइप करेंगे। फिर नेक्स्ट आप नाम और पासवर्ड सेट करने के बाद एग्री कर देंगे। अकाउंट बन गया है, ऊपर आपका नाम शो हो रहा होगा। अब नेक्स्ट कुछ सेटिंग्स हैं वो आप लाजमी देख लें। आपने अपना एड्रेस ऐड करना है जिस पे आप चाह रहे हैं कि आपका पार्सल आपको रिसीव हो, और आपने अपना ईमेल एड्रेस टाइप करना है, तो वो आप कैसे करेंगे उसके लिए आपको ये वाला ऑप्शन मिलता है। आप इस ऑप्शन पे जाएंगे, नेक्स्ट अकाउंट information. अब यहाँ पे आप अपना ईमेल टाइप करेंगे। वापस बैक आके आप एड्रेस बुक में जाएंगे, यहाँ फुल नेम और मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद एरिया में अपना एरिया सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आप अपना फुल एड्रेस टाइप करेंगे, वो एड्रेस जहाँ पे आपको आपका पार्सल रिसीव हो। नीचे भी कुछ मजीद ऑप्शन आपको मिलते हैं, तो यहाँ से आप इनको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आप सेव कर देंगे। अब आपका एड्रेस सेव हो गया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप daraz से किसी चीज़ का ऑर्डर कैसे करेंगे और कैसे चेक करेंगे जो भी चीज़ आप मंगवा रहे हैं वो सही है नहीं है, आप कैसे उसकी डिटेल चेक करेंगे। ये सब जानने के लिए वीडियो आप देखते रहें। ऑनलाइन शॉपिंग के लिए आप categories में जाएंगे तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारी categories शो हो रही हैं। आप अपनी मुतलका कैटेगरी को सिलेक्ट करके चेक कर सकते हैं। और जो दूसरा तरीका है कि आप सर्च में टाइप करेंगे जो भी चीज़ आपको चाहिए। यहाँ पे मैं डेल माउस जो है उसको टाइप करता हूँ और सर्च करता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डेल के माउस जो हो गए। इसी तरह आप किसी भी चीज़ को सर्च कर सकते हैं जो भी चीज़ आपको चाहिए। अगर आप फ्री शिपिंग चाहते हैं तो ये ऊपर आपको ये वाला ऑप्शन मिलता है फ्री शिपिंग का, आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपको फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, आप अपनी मर्जी का फिल्टर लगा के भी सर्च कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे चेक करेंगे जो भी चीज़ आप मंगवा रहे हैं, क्या क्या डिटेल्स आपने चेक करनी है और कैसे आप अपना ऑर्डर करेंगे। जैसे कि मुझे ये माउस चाहिए तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, उसकी पिक्चर्स यहाँ पे शो हो रही होंगी, तो आपने सारी पिक्चर जितनी भी पिक्चर उसकी शो हो रही होंगी वो आपने चेक करनी है। और इस तरह आप जूम करके भी चेक कर सकते हैं पिक्चर को। पहले तो आपने पिक्चर को अच्छी तरह से देखना है। आगे आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा कि आप जो भी चीज़ परचेज कर रहे हैं आपने उसकी क्या चीज़ चेक करनी है। एक तो आपने पिक्चर यहाँ पे देख ली, उसके बाद यहाँ से आप नीचे आएंगे, नीचे आपको रेटिंग और reviews का ऑप्शन मिलता है। अब इसमें लोगों की राय आपने देखनी है, आप जो भी चीज़ बाय करना चाह रहे हैं लोगों की उसके मुतलका क्या राय है, मतलब जिस बंदे को भी आपसे पहले वो चीज़ डिलीवर हुई है, जो भी आप चीज़ बाय करना चाह रहे हैं तो उसका उसके बारे में क्या reviews हैं, मतलब उसको जो चीज़ रिसीव हुई है, जो पिक्चर में यहाँ पे दिखाया गया है, जिस तरह ये डेल का माउस है पिक्चर में जो दिखाया गया है वही रिसीव हुआ है या कोई और चीज़ रिसीव हुई है। तो यहाँ reviews में आपको पिक्चर भी शो हो जाती हैं। आप इन पिक्चर्स को जूम करके देख लें कि जो डिलीवर हुआ है एक्चुअली जो चीज़ डिलीवर की गई है वो कैसी है। तो यहाँ से इन पिक्चर्स को आप जूम करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप चेक कर लिया करें कि लोगों की इस चीज़ के बारे में क्या राय है, जो प्रोडक्ट उनको रिसीव हुआ है वो सही है नहीं है, तो ये आप लाजमी देख लिया करें। अच्छे से चेक करने के बाद यहाँ से आप नीचे आएंगे और डिस्क्रिप्शन में भी प्रोडक्ट के बारे में डिटेल लिखी होती है, जो भी चीज़ आप बाय करना चाह रहे हैं उसके बारे में नीचे तफसील से लिखा गया होता है, आप ये भी रीड कर लिया करें। और नीचे मज़ीद तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं, positive seller rating, shipping on time और chat response rate. Positive seller rating, जो सेलर की रेटिंग है, जो आपको चीज़ बेच रहा है उसकी रेटिंग कितनी है, शिपिंग ऑन टाइम, क्या वो टाइम पे चीज़ आपको डिलीवर हो रही है नहीं हो रही है, वो आप देख लिया करें। और तीसरा चैट रिस्पांस रेट, ये भी आप चेक कर लिया करें। आप उससे बात करना चाह रहे हैं तो नीचे आपको चैट का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप चैट भी कर सकते हैं। जिस भी स्टोर से आप मंगवा रहे हैं तो आप पहले चैट कर लिया करें, जो भी चीज़ आप मंगवा रहे हैं पहले चैट करके कंफर्म कर लें कि जो चीज़ आप मंगवाना चाह रहे हैं उसके बारे में जो भी डिटेल आपको चाहिए तो आप यहाँ नीचे चैट भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें अच्छे से चेक करने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑर्डर कैसे करेंगे। नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, add to cart और By Now. ये वाला ऑप्शन जो है आप इस ऑप्शन पे जाएंगे। अगर आपने बहुत सारी चीज़ें परचेज़ करनी है तो आप add to cart कर लेंगे, तो एक ट्रॉली जिस तरह होती है उस तरह आपका ये सारी चीज़ें उसमें सेव होती जाएंगी। अगर आपने पाँच छः चीज़ें सेलेक्ट करनी है तो आप इस वाले ऑप्शन पर जाएंगे, तो बाद में आप उन सारी चीज़ों को बाय कर सकते हैं। और अगर इसी टाइम आपने इस चीज़ को बाय करना है तो ये वाला ऑप्शन आपको मिलता है By Now, तो आप इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि डिलीवर टू ऊपर नेम शो हो रहा होगा, जो भी अकाउंट बनाते वक्त आपने नाम दिया है वो आपका नाम यहाँ पे शो हो रहा होगा और नीचे आपका एड्रेस शो हो रहा होगा जिस एड्रेस पे आप चीज़ मंगवाना चाह रहे हैं। और नीचे आपको मजीद एक और ऑप्शन मिलता है, आप इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपके नियरेस्ट daraz का जो भी पिकअप पॉइंट होगा, मतलब जिस तरह daraz की शॉप्स होती हैं कोई पिकअप पॉइंट है तो आप उसको भी सिलेक्ट करके मंगवा सकते हैं कि आपके एरिया में नियरेस्ट जो भी daraz की शॉप है, आप चाह रहे हैं कि आपका वो जो पार्सल है वो वहाँ पर रिसीव हो जाए, तो यहाँ से आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपका नंबर और ईमेल भी शो हो रहा होगा जो आपने अकाउंट बनाते वक्त दिया था। अब यहाँ मजीद ऑप्शन आपको मिलते हैं, क्वांटिटी आपको एक चाहिए तो यहाँ पे क्वांटिटी शो हो रही है, जो प्रोडक्ट है उसका टू एटी रुपीज़ शो हो रहा है और delivery charges one hundred and nine, total जो अमाउंट है वो थ्री एटी नाइन शो हो रही है। ये सब चेक करने के बाद ऑर्डर करने के लिए आप ऑर्डर प्लेस के ऑप्शन पे जाएंगे। सिलेक्ट payment method, आपने payment मेथड को सिलेक्ट करना है। आप Cash On Delivery चाह रहे हैं कि आपको पार्सल रिसीव हो फिर आप payment करें, तो यहाँ से आपने Cash On Delivery select करना है। सेलेक्ट करने के बाद अब आप confirm order कर देंगे तो आपका ऑर्डर बुक हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑर्डर नंबर शो हो रहा है, जो मेरा ऑर्डर था वो बुक हो गया है। व्यू ऑर्डर के ऑप्शन पे जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि ऑर्डर नंबर शो हो रहा है, delivery डेट शो हो रहा है, आपके ऑर्डर के मुतल्लिका यहाँ पे डिटेल शो हो रही है। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ऑर्डर कैंसिल करना चाह रहे हैं तो आप अपने ऑर्डर को कैंसिल कैसे करेंगे। एक तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, अगर आपने ऑर्डर कर दिया है कुछ देर के बाद आप उसको कैंसिल करना चाह रहे हैं तो आप कहाँ जाके ऑर्डर को कैंसिल करेंगे। उसके लिए आप अकाउंट के ऑप्शन पे जाएंगे।
अकाउंट के ऑप्शन पे जाने के बाद अब यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन मिलता है, इस पे जाएंगे तो अब आप देख सकते हैं कि आपका ऑर्डर शो हो रहा होगा, इस पे जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कैंसिल का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप ऑर्डर कैंसिल करना चाह रहे हैं तो इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे। इस ऑप्शन पे जाने के बाद अब यहाँ से आपको रीज़न सेलेक्ट करेंगे कि किस वजह से आप ऑर्डर को कैंसिल करना चाह रहे हैं। रीज़न को सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलता है, आप सबमिट कर देंगे तो आपका जो ऑर्डर है वो कैंसिल हो गया है। तो इस तरह आप daraz की एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हुए ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझसे कुछ पूछना चाहें तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.